ये जो सोमनाथ हैं, इनकी कहानी ये है कि जब दक्ष ने 27 कन्याओं का विवाह भगवान चंद्र से कर दिया तो चंद्रमा को चाहिए था कि 27 पत्नियों के साथ एक जैसा व्यवहार करते, लेकिन उन्होंने रोहिणी मात्र से प्रेम करना शुरू कर दिया, 26 की उपेक्षा कर दी। तो 26 जो कन्याएं थी वो दुखी होकर के अपने पिता के पास वापस गईं। पिताजी, आपने हमारा विवाह चंद्र के साथ कर दिया, चंद्र को चाहिए कि हम सबसे बराबर का स्नेह प्रेम करें, लेकिन वो ऐसा नहीं कर रहे हैं, केवल रोहिणी को अपनी पत्नी समझते हैं, हम लोगों को तो कुछ समझते ही नहीं है, और हम इस कारण से बड़ी दुखी हैं। दक्ष ने कहा अभी समझाता हूं। दक्ष चंद्रमा के पास गए, बहुत समझाया, लेकिन चंद्रमा समझ नहीं रहे थे। अंततः क्रोधित होकर के दक्ष ने शाप दे किया, जाओ, तुमको अपने शरीर पर बड़ा अभिमान है ना, तुमको क्षय रोग हो जाए। तो उनको क्षय रोग हो गया। अब क्षय रोग हो गया, क्षय रोग हो गया तो क्षीण होने लगे, हाहाकार मच गया। ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी ने कहा देखो, ये जो शाप हो गया है दक्ष का, इसको टालने में भगवान शिव के अतिरिक्त कोई समर्थ नहीं है। भगवान शिव की तपस्या करो। तो प्रभास के शुभे क्षेत्रे, प्रभास नाम के शुभ क्षेत्र में महोदधि के तीर पर उन्होंने तपस्या की। चंद्रेण च तपस्तप्तम, भगवान शिव के जो पंचाक्षर मंत्र का उपदेश बताया गया है उसका उन्होंने 10 करोड़ जप किया। साधना करते हुए, संयम रखते हुए 10 करोड़ जब जब हो गया तो भगवान शिव उनके सामने प्रकट हो गए। प्रकट होकर के उन्होंने कहा, वरम ब्रूहि, मांगो, क्या मांगते हो? कहा, तथापि मैं शरीरस्य क्षरम वारय शंकर। हे शंकर जी, ये हमारा शरीर जो क्षीण होता चला जा रहा है, इसको रोक दीजिए। क्षंतव्यो में अपराधश्च कल्याणम कुरु सर्वदा। जो अपराध हमसे हो गया है उसको क्षमा कर दीजिए। भगवान शिव ने कहा, भाई देखो, किसी के द्वारा दिए गए शाप को हम हटाते नहीं हैं। किसी ने आपको शाप दिया, किसी ने आपको वरदान दिया, क्यों? आपका जैसा उसके साथ व्यवहार रहा होगा। तो आपने जो व्यवहार जिसके साथ किया वैसा फल आपको मिला।
इसलिए किसी के शाप को तो हम हटाएंगे नहीं, लेकिन तुम हमारी तपस्या करके हमको प्रसन्न कर चुके हो, इसलिए उसमें हम थोड़ा संशोधन कर देते हैं। कहा महाराज क्या संशोधन करेंगे? कहा संशोधन ये है, पक्षे चक्षीयताम चंद्र कला ते च दिने दिने पुनश्च वर्धताम पक्षे सा कला च निरंतरम। ये जो तुम्हारा शरीर क्षीण हो रहा है ये तो होता रहेगा, लेकिन फिर एक पक्ष में तुम फिर से बढ़ने लग जाओगे, फिर से तुम्हारा स्वास्थ्य ठीक होने लगेगा, और फिर जब पूरा ठीक हो जाएगा तो फिर से आ जाएगा। क्यों? क्योंकि जिस समय दक्ष ने शाप दिया उस समय तुम स्वस्थ थे, तो स्वस्थ होने पर तुम्हारा क्षरण होता है, क्षरण होने पर क्षरण नहीं होगा। तो इसलिए हम तुमको बीच बीच में स्वस्थ बनाते रहेंगे। जैसे ही हम स्वस्थ बनाएंगे दक्ष का शाप तुमको लग जाएगा, फिर से तुम्हारा शरीर क्षरित होने लगेगा, और क्षरित होते होते जब तुम्हारे अंत का समय आने लगेगा तो फिर हम तुमको फिर से पुष्ट कर देंगे, तो फिर से दक्ष का शाप आएगा। इस तरह से तुम कम से कम बचे रहोगे। कहा ठीक है महाराज, ना मामा से काना मामा अच्छा, जहां बिल्कुल हमारा अंत ही होने वाला था वहां कम से कम आपके आशीर्वाद से हम बचे रहेंगे, ये भी हमारे लिए बहुत है। महाराज आपने हमारे ऊपर बड़ी कृपा की, कम से कम हमारे जीवन को सुरक्षित तो कर दिया। अब यही प्रार्थना है कि हमारे नाम से आप यहीं पर विराजमान, हमारे स्वामी बन के यहीं पर विराजमान हो जाइए। जो लोग यहाँ पर आए उनका भी जो दुख दर्द हो उसको भी दूर कर दिया करिए। तो भगवान ने कहा ठीक है, तथास्तु। तो चंद्रमा का ही एक नाम सोम है, सोम के नाथ, चंद्रमा के नाथ, ऐसा नाम धारण करके भगवान वहां पर विराजमान हो गए। और वहां पर एक चंद्रकुंड है, उस चंद्रकुंड में जाकर के छह मान छह महीने तक, जैसे कि चंद्रमा ने तपस्या की थी वैसे ही छह महीने तक रह करके कुंड में स्नान करके जो साधना करता है, असाध्य से असाध्य रोग उसका दूर हो जाता है। सोमनाथम नरो दृष्ट्वा सर्वा सर्व पापात प्रमुच्यते। जो मनुष्य है वो सोमनाथ को देख करके, माने उनका दर्शन करके सभी तरह के पापों से मुक्त हो जाता है। सौराष्ट्रे सोमनाथ, सौराष्ट्र में सोमनाथ है।